नमस्कार दोस्तों, kuldeep classes में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ विवेक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम MPPSC के पेपर टू की पार्ट वन की UNIT 4 भारत के राजनीतिक विचारक को डिस्कस कर रहे हैं। इसी क्रम में आज का जो हमारी हमने पहले इससे पहली क्लास में अंबेडकर जी को डिस्कस किया, वो अंबेडकर जी पर पहली क्लास ही क्लास थी। और अब जो पार्ट टू है उसमें अंबेडकर जी के हम मूलतः धार्मिक, धर्म संबंधी विचार, धार्मिक विचार और राजनीतिक विचारों को डिस्कस करेंगे। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं और उनके धर्म, उनके धर्म से संबंध में, धर्म के संबंध में उनके विचारों को जानते हैं। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं, भारत की, भारत की समस्याएं, जैसा कि हम सभी जानते हैं, जो वर्ण व्यवस्था रही, जो वर्ण व्यवस्था रही उसको अंबेडकर जी भारत की समस्याओं की मूल जड़ बताते हैं। वर्ण व्यवस्था का एक जो आ, और एकदम माइक्रो लेवल का जो रूप रहा वो है जाति व्यवस्था, जिसको कि भारत में शोषण की जड़ मानते हैं अंबेडकर जी, जिसके कारण महिलाओं का भी शोषण होता है, डिप्रेस्ड क्लास अर्थात जो वर्तमान में दलित कहे जाते हैं उनका भी शोषण हुआ, मजदूरों का भी शोषण हुआ, जो कि मूलतः शूद्र जाति को माना गया है, शूद्र जाति को बिलोंग करते हैं जो बहुसंख्यक आबादी है। अब इन सभी समस्याओं का समाधान कैसे हो, इसके लिए अंबेडकर जी इनको काफ़ी डिटेल में डिस्कस करते हैं। हिंदू धर्म को उन्होंने काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया और इस संबंध में फिर उनके द्वारा जो सबसे मूल समस्या बन के उभरी वो थी वर्ण, वर्ण व्यवस्था, जो कि जिसका जन्म हुआ मनुस्मृति के, मनुस्मृति के अंतर्गत हम जानते हैं कि वर्ण व्यवस्था का जन्म होता है। मनुस्मृति, मनुस्मृति में चार मूलतः ब्रह्मा के मुख से चार वर्णों की, चार वर्णों की जन्म की कल्पना की गई। इसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। ब्राह्मण का कार्य ज्ञानार्जन, क्षत्रिय कार्य यश अर्थात लड़ना, रक्षा करना, वैश्य का काम व्यापार अर्थात धनार्जन, और शूद्र का काम सेवा। ये जनरल क्लासिफिकेशन था मनुस्मृति के वर्ण व्यवस्था का। वर्ण व्यवस्था अपने आप में एक सामाजिक संरचना है जो मनुस्मृति, जो मनुस्मृति, मनुस्मृति के अंतर्गत बारह अध्याय हैं, जैसे कि हम जानते हैं बारह अध्याय और दो हज़ार से ज़्यादा श्लोक। इसमें क्या वर्गीकरण किया गया कि भारत की जो देश की सामाजिक संरचना रहेगी उसकी सामाजिक संरचना का वर्गीकरण मूल आधार सामाजिक संरचना, समाज की सामाजिक संरचना का वर्गीकरण करता है, जिसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र इत्यादि की बात की गई। अब इसको शोषणकारी इसमें कैसे कमाना गया, जैसे कि हम सभी जानते हैं वर्ण व्यवस्था के कारण ब्राह्मण का ज्ञान अर्जन, इसका मतलब क्षत्रिय वैश्य शूद्रों से उसका कंपटीशन खत्म हो गया। क्षत्रिय कार्य यश कमाना, लड़ना इत्यादि, तो उसका कार्य, उसका जो कंपटीशन खत्म हो गया वैश्य शूद्र से। अब शूद्र काम सेवा, इसका मतलब शूद्र का वैश्य, क्षत्रिय और ब्राह्मण से कंपटीशन खत्म हो गया। तो इसी क्रम में अंबेडकर जी क्या कहते हैं कि वर्ण व्यवस्था के कारण समाज में कंपटीशन, प्रतियोगिता, प्रतियोगिता खत्म हो गई। और जो शूद्र हैं उन पर निर्योग्यताएं, निर्योग्यताएं, एक होती है योग्यता, मतलब आप ये कर सकते हैं, वो भी कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं, और एक होती है निर्योग्यता, मतलब आप ये कर ही नहीं सकते, आप ये इनके काम कर ही नहीं सकते, ये है निर्योग्यता। अब ये निर्योग्यता कैसे आई? तो बड़ा जब मनुस्मृति को हम डिटेल में डिस्कस करें तो हम पाते हैं जो मनुस्मृति का, जो मनुस्मृति का जो पांचवा अध्याय है, पांचवें अध्याय के एक सौ अड़तालीसवां श्लोक, एक सौ अड़तालीसवां श्लोक महिलाओं की पराधीनता को अजायज ठहराता है। वो बताता है कि महिलाएं पराधीन होती हैं, महिलाएं पिता पिता के अंडर में रहना चाहिए, जब वो पिता से हट के शादी हो तो पुरुष के अंडर में रहें, और फिर वो आ, मतलब स्वतंत्र ना रहें, उनकी स्वतंत्रता को बाधित करता है। और फिर जब ये हो गया महिला, पांचवा अध्याय का एक सौ अड़तालीसवां श्लोक। अब आते हैं जो चौथा अध्याय है, चौथे अध्याय का अठहत्तर से लेके इक्यासीवां श्लोक। ये क्या वर्णन करता है? ये बताता है अठहत्तर से लेके इक्यासीवां, इक्यासी, इक्यासीवां श्लोक कि जो शूद्र हैं वो unfit for education, unfit for education मतलब शिक्षा के लायक नहीं है। चौथे अध्याय का अठहत्तर से अठहत्तर से लेके इक्यासीवां श्लोक शूद्रों को अनफिट फॉर एजुकेशन बताता है। उसके बाद आते हैं तो जो आठवां अध्याय है, आठवें अध्याय का बीसवां श्लोक, आठवें अध्याय का बीसवां श्लोक ब्राह्मणों की जन्म जन्मगत श्रेष्ठता, जन्मगत श्रेष्ठता, इस, इसकी वकालत करता है कि ब्राह्मण जन्म से ही श्रेष्ठ है, ब्राह्मण का सम्मान किया जाना चाहिए और ब्राह्मण का ही अधिकार है कि वो ज्ञान अर्जन करे। अब आते हैं आठवें अध्याय के ही, आठवें अध्याय के ही दो सौ सत्तरवें श्लोक, आठवें अध्याय के दो सौ सत्तरवां श्लोक और दो सौ इकहत्तरवां श्लोक। दो सौ सत्तरवां श्लोक क्या कहता है कि यदि, कि यदि शूद्र, अब यदि शूद्र ब्राह्मण को ज्ञान, ज्ञान देने लगे, मतलब ये कहें कि उसको धर्म सिखाने लगे, तो उसकी जुबान काट लेनी चाहिए, जुबान काट लो। दो सौ इकहत्तर में क्या कहता है कि अगर सम्मानपूर्वक, अगर कोई शूद्र जो द्विज वर्ण है, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य, इनका अगर सम्मानपूर्वक नाम नहीं लेता है, इनके नाम आदर सूचक नहीं लेता है, सम्मान नहीं देता है, तो उसकी जीभ, तो उसकी जीभ में क्या करना चाहिए, आ, लोहा गरम छड़, गरम छड़, गरम छड़ को, छड़ को गरम करके उसकी जीभ में डाल देना चाहिए। ये दो सौ इकहत्तरवां और दो सौ सत्तरवां श्लोक ये सभी शोषणकारी बातें करता है। अभी हमने मनुस्मृति को जाना। अब मनुस्मृति की ये सभी जो शोषणकारी बातें रही उनके खात्मे के लिए एक, एक तरफ है हिंदू धर्म, हिंदू धर्म में ही अलग-अलग सामाजिक संरचना है, उसके जो हिंदू धर्म की जो कठोर संरचना है वो मनुस्मृति में स्पष्ट होती है। और इसके खात्मे के लिए अंबेडकर जी क्या करते हैं कि 1927 में मनुस्मृति दहन, मनुस्मृति का दहन करते हैं। अब मनुस्मृति का दहन किया, दहन कर दिया। हिंदू सम, हिंदू धर्म में रहकर ही ये सबसे पहले हिंदू अपने अधिकारों की वकालत के लिए उनके द्वारा काम किया गया। उसके बाद हम देखते हैं कि 1928 में माड़ सत्याग्रह किया गया, मतलब जो सार्वजनिक तालाब है उनसे पानी का अधिकार, मतलब कुत्ता, उनका कहना था कि कुत्ता पानी पी सकता है तालाब से, लेकिन अछूतों को क्यों अधिकार नहीं है। तो 1928 में हम देखते हैं कि माड़ सत्याग्रह उनके द्वारा किया गया। 1930 में मंदिर में प्रवेश के लिए कोल्हापुर में, नासिक में मंदिर में प्रवेश के लिए उनके द्वारा एक सत्याग्रह चलाया गया कि अछूतों को भी अधिकार होना चाहिए कि वो मंदिर में ईश्वर की ईश्वर की तप, उपासना कर सकें, ईश्वर को देख सकें। लेकिन ये सफल रहे, असफल रहे। जो कोल्हापुर, जो सॉरी कोलारामपुर, सॉरी जो नासिक का मंदिर में प्रवेश का आंदोलन था वो असफल रहा, क्योंकि मंदिर के अधिकारियों ने कपाट बंद कर दिए। जो महान सत्याग्रह था वो सफल हुआ, उन्होंने पानी पिया और वो एक उन्होंने कंपटीशन दिया, एक सीधे तौर पर कंपटीशन दिया कि बात कही कि अधिकार होना चाहिए, मानवाधिकार होना चाहिए। ये हिंदू धर्म में रहकर ही उनके द्वारा काम किए गए। उनके चिंतन का मूल विषय रहा कि जो वर्ण व्यवस्था है और जाति व्यवस्था है उसका खात्मा कैसे हो। तो जो जाति व्यवस्था है, जाति व्यवस्था है जो जा नहीं रही है, तो जाति व्यवस्था को हम थोड़ा सा देख लेते हैं। तो अंबेडकर जी क्या कहते हैं कि जाति व्यवस्था हिंदू धर्म की एक अनिवार्य विशेषता है और थोपी गई निरोगताएं। निरोगता को अभी हमने डिस्कस किया कि शूद्रों पर निरोगताएं, शूद्रों पर निरोगताएं थोप दी गई कि आप ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, आप छत्री लड़ने का कार्य नहीं कर सकते। इसी क्रम में हम देखते हैं कि तमाम कथाएं प्रचलित हैं, जैसे कि जो शूद्रों से वर्ण से संबंधित कथा है, जैसे कि एकलव्य की, कर्ण की, जिन्होंने जो शूद्र के थे लेकिन उनके द्वारा क्षत्रियों का काम किया गया और उनका प्रतिकार किया गया, इत्यादि इत्यादि। लेकिन जो मनुस्मृति में है वो बहुत ज़्यादा ही कठोर है, मतलब शूद्रों को सजा देने की बात करते हैं। इसी क्रम में जाति को डिस्कस करते हैं तो क्या है कि थोपी गई निरोगता है और हिंदू धर्म की अनिवार्य विशेषता। अब जाति क्या है, अंबेडकर जी बताते हैं कि एक सामाजिक, एक सामाजिक और आर्थिक, सामाजिक और आर्थिक सामाजिक संस्था है। सामाजिक आर्थिक कैसे, जैसे कि कुम्हार हुए, जैसे कुम्हार जाति, जाति भी है और आर्थिक प्रक्रिया भी है। नाई अपने आप में जाति भी है और एक आर्थिक प्रक्रिया भी है। और सामाजिक में हम देखते हैं तो दो मूल वर्ग वर्गीकरण, एक है रोटी, एक है बेटी। रोटी बोले तो खान पान, जातियों के बीच में खान पान नहीं है। और रोटी और बेटी, बेटी तो बहुत दूर की बात है, मतलब अंतर्जातीय विवाह ये तो होते नहीं है। ये जाति की मूल विशेषता है। सामाजिक, आर्थिक, आर्थिक में जाति में एक क्लासिफिकेशन है, आर्थिक आधार पर जातियों का क्लासिफिकेशन है, और सामाजिक आधार पर दो समस्या हैं, एक खान पीन नहीं है और एक नातेदारी और अंतर्जातीय विवाह नहीं है। तो इनके द्वारा जो जाति की जो दो समस्याएं उनके द्वारा देखी गई, ये उनके द्वारा जाति और वर्ण व्यवस्था की समस्याएं थीं। अब समाज उद्धार कैसे हो। तो इसके लिए अंबेडकर जी क्या करते हैं, हमने देखा कि उनके द्वारा तीन जो काम किए गए, उन्नीस सौ सत्ताईस में मनुस्मृति जलाई गई, उन्नीस सौ अट्ठाईस में महाड़ सत्याग्रह और उन्नीस सौ तीस में मंदिर में प्रवेश आंदोलन। लेकिन क्या होता है कि जब पृथक निर्वाचन मंडल, दलितों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की बात आती है तो उनके द्वारा पृथक, अंबेडकर जी के द्वारा पृथक निर्वाचन मंडल की बात की गई, लेकिन Gandhi जी द्वारा उसके खिलाफ में आमरण अनशन किया गया, जिसके परिणामस्वरूप हम जानते हैं कि उन्नीस सौ बत्तीस में पूना पैक्ट हुआ। Gandhi जी और अंबेडकर के बीच में एक समझौता हुआ, पूना पैक्ट हुआ, जिसके अंतर्गत पृथक निर्वाचन की मांग को आ, हटा दिया गया और आरक्षित सीटें, आरक्षित शेड्यूल कास्ट के लिए और शेड्यूल ट्राइब के लिए आरक्षित सीटों की बात कही गई। लेकिन अंबेडकर जी संतुष्ट नहीं हुए, हिंदू धर्म की सामाजिक संरचना से संतुष्ट नहीं थे। और इसके परिणामस्वरूप हम क्या देखते हैं कि उन्नीस सौ छत्तीस, उन्नीस सौ छत्तीस में अंबेडकर जी घोषणा करते हैं कि मेरा जन्म हिंदू धर्म में हुआ, ये मेरे बस में नहीं था, लेकिन मैं हिंदू धर्म में मरूँगा नहीं। तो अब जब उन्नीस सौ छत्तीस में उनके द्वारा ये घोषणा कर दी गई कि वो हिंदू धर्म को छोड़ देंगे, तो अब कयास लगाए जाने लगे कि हिंदू धर्म को छोड़ के वो किस धर्म में जाएंगे। एक और थे अब्राहमिक धर्म, जैसे कि ईसाई धर्म और Islam धर्म, और एक तरफ थे भारत के धार्मिक धर्म। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि धर्म को पूरे विश्व में जो धर्म है उनको दो भागों में बांटे तो हम पाते हैं कि एक और है अब्राहमिक धर्म, अब्राहमिक धर्म जिनकी शुरुआत अब्राहम से हुई, और जो ईश्वर, जो जिनका ईश्वर में विश्वास है वो मानते हैं कि ईश्वर ने इंसान को पैदा किया, इंसान को एज इट इज पैदा किया। और धार्मिक धर्मों, एक और है धार्मिक धर्म जिनमें भारत के धर्म आते हैं, हिंदू धर्म, Buddha धर्म, जैन धर्म और सिख धर्म। अब अंबेडकर जी के द्वारा जो क्रिश्चियनिटी और Islam के संदर्भ में बात की गई तो उन्होंने कहा कि ये तो सीधे अवैज्ञानिक है, नकारते हुए कहा गया कि ये अवैज्ञानिक है, अवैज्ञानिक है और मानव विवेक, मानव विवेक का अपमान करते हैं, जो विजडम है, बुद्धि है, उसका अपमान करते हैं, अनसाइंटिफिक बातें करते हैं। अब अनसाइंटिफिक कैसे हैं? तो जैसे कि हम जब साइंस का, बायोलॉजी का अध्ययन करते हैं तो हम पाते हैं कि इंसान अपने आप में पैदा नहीं हुआ, बल्कि इंसान का उद्भव हुआ, इंसान का विकास हुआ। कुछ विशेष प्रकार के जो बंदरों की प्रजातियां थीं, प्रिमिटिव से, प्रिमेट, जो प्रिमेट्स थे कुछ विशेष प्रकार के, उनसे इंसान का विकास हुआ। जो बायोलॉजी में पढ़ते हैं साइंटिफिक क्लासिफिकेशन, उसके अंदर हम पढ़ते हैं कि जो, जो स्पीसीज, पूरे जीव जंतु और जो जीवित लिविंग बीइंग्स हैं, जीवित, जीवित जातियां हैं, वनस्पति भी, फंजाई भी, ये सभी इनको पांच किंगडम में बांटा गया। और पांच के बाद इनको दस फाइलम में, और दस फाइलम के बाद देखते हैं कि मैमेलिया अर्थात स्तनधारी, और ये सब क्लासिफिकेशन हमने देखा। और हम जानते हैं कि जो होमोसेपियंस है उसका साइंटिफिक नेम होमोसेपियंस है, मानव है वर्तमान का, उसका नाम होमोसेपियंस है। तो अंबेडकर जी इसी चीज, अब अंबेडकर जी प्राणी विज्ञान एंथ्रोपोलॉजी में उनका, उन्होंने एजुकेशन प्राप्त की, एम ए भी किया एंथ्रोपोलॉजी से, तो वो जानते थे कि जो इंसान का उद्भव है, तो वो उनका मानना था कि ऐसे धर्म को अपनाया जाना चाहिए जो मानव हो, जो, जो विज्ञान सम्मत हो, और स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व की बात करता हो। हिंदू धर्म के छोड़ने के उनके कारण रहे कि वो हिंदू, वो मानते हैं कि हिंदू धर्म में मूल समस्या क्या है कि हिंदू धर्म अपने ही धर्म के अनुयायियों, अपने ही धर्म के लोगों के शोषण को जायज ठहराता है। मनुस्मृति में हमने देखा कि हिंदू धर्म की मनुस्मृति ही, तमाम ग्रंथ भी, तमाम पुस्तकें भी जो शोषणकारी हैं, जो दलितों के शोषण को प्रोत्साहित कर रही हैं, उनको जायज ठहराई हैं। जबकि वो अंबेडकर जी क्या कहते हैं कि दुनिया में कोई भी धर्म, चाहे अब्राहमिक धर्म ही क्यों ना हो, वो अपने कम से कम अपने लोगों के शोषण को तो जायज नहीं ठहराते। आप क्रिश्चियनिटी देखिए, Islam देखिए, वो अपने धर्म के अनुयायियों के शोषण को हतोत्साहित करते हैं और भाईचारे और समानता की बात करते हैं। Islam में तो भाईचारे और समानता की बहुत कठोरता से अपनाया गया। उनका एक जो बादशाह भी था और सामान्य इंसान भी आज के दौर में भी, जैसे कि सऊदी अरब के आपने वीडियो देखे होंगे तो उनके क्राउन प्रिंस और आम आदमी बगल बगल में बैठ के खाना खाते हैं और ऐसी कोई वो समानता को प्रोत्साहित करते हैं। लेकिन अंबेडकर जी क्या कह रहे हैं कि एकमात्र हिंदू धर्म ऐसा है जो अपने ही लोगों के शोषण को जायज ठहराता है। तो इस कारण उन्होंने हिंदू धर्म छोड़ने की बात कही। और क्रिश्चियनिटी Islam को क्यों नहीं अपना रहे हैं? क्योंकि अवैज्ञानिक हैं, जो Buddha, मानव Buddha विवेक का अपमान कर रहे हैं। अब बचते हैं Buddha धर्म, सिख धर्म। Buddha धर्म और सिख धर्म। तो Buddha धर्म का तो अध्ययन वो पहले से ही कर रहे थे। अब आते हैं सिख धर्म पे कि सिख धर्म के प्रति उनके अट्रैक्शन के क्या कारण थे, क्यों सिख धर्म उनको अट्रैक्ट किया। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं सिख धर्म को। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं, सिख धर्म का प्रतिपादन आदरणीय गुरु नानक जी देव जी के द्वारा किया गया। और वो अपने आदि ग्रंथ में गुरु नानक देव जी कहते हैं कि अवल अल्लाह नूर उपाया कुदरत दे सब बंदे, और एक नूर ते सब जग उपजया कौन भले को मंदे। ये मूल बात है, मतलब एक नूर ते, एक नूर ते सब जग उपजया, मतलब एक नूर से पूरी दुनिया की उत्पत्ति हुई। और हम बिग बैंग थ्योरी में हम क्या पाते हैं कि दुनिया का उद्भव हुआ वो बिग बैंग से हुआ, मतलब पूरी दुनिया सबसे पहले एक ऊर्जा के स्रोत पर केंद्रित थी और महाविस्फोट सिद्धांत हुआ और पूरी दुनिया की उत्पत्ति हुई। ये कितना साइंटिफिक, यही तो अंबेडकर जी को आकर्षित किया सिख धर्म में कि एक गुरु नानक देव जी क्या कह रहे हैं कि एक नूर ते सब जग उपजया कौन भले को मंदे। समानता, सिख धर्म समानता, सबसे पहले तो समानता कि कोई भला या कोई मंदा हो ही नहीं सकता, फिर स्वतंत्रता और बंधुत्व का तो क्या ही कहना। अंबेडकर जी कहते हैं कि सिख धर्म स्वतंत्र, समानता और बंधुत्व और विज्ञान सम्मत भी है और स्वतंत्रता, समा-, समानता और बंधुत्व को बढ़ावा देने वाला है। ये हमने देखा कि किस प्रकार गुरु नानक जी देव जी कह रहे हैं कि पूरी दुनिया ही एक नूर से उत्पन्न हुई है। और हमने साइंस में भी देखा कि बिग बैंग थ्योरी वर्तमान में सभी वैज्ञानिक और ये सत्यापित भी हो चुका है कि दुनिया की उत्पत्ति बिग बैंग थ्योरी अर्थात एक जो महाविस्फोट सिद्धांत, दुनिया पहले एक नूर, एक ऊर्जा के स्रोत पर ही केंद्रित थी। ये चीज अंबेडकर जी को काफी आकर्षित की, सिख धर्म के प्रति अट्रैक्शन भी हुआ।
लेकिन सिख धर्म के दूर जाने के कारण उन्होंने सिख धर्म को क्यों नहीं अपनाया? इसमें दो, ये पहले तो मुख्य कारण रहा कि उनको डर था कि कहीं जो शेड्यूल कास्ट के लोग थे, जो शोषित लोग थे, अगर वो सिख धर्म अपनाते हैं तो second class citizen, second class citizen ना बन जाएं। जैसा कि हम सभी जानते हैं, वर्तमान में भी हम देखते हैं कि जो रामदसिया सिख हैं और सिख लोग हैं तो उनमें एक सामाजिक विभाजन है। और अगर देखें हम ईसाइयों के संदर्भ में भी, तो हम कईयों डॉक्यूमेंट्री जैसी पाते हैं कि जो शेड्यूल कास्ट के लोग सिख धर्म, सॉरी, शेड्यूल कास्ट के लोग ईसाई धर्म में कन्वर्ट हुए, उनको वहाँ पर भी सामाजिक विभाजन का सामना करना पड़ता है। नातेदारी, रिश्तेदारी और तमाम कारणों में उनके साथ जो पहले के ईसाई लोग हैं और जो शेड्यूल कास्ट के कन्वर्ट हुए, उनको सामाजिक विभाजन का सामना करना पड़ता है। तो अंबेडकर जी जानते थे कि ऐसा ना हो कि जो हम लोग जाएं सिख धर्म को अपनाएं और सेकंड क्लास सिटीजन ना बन जाएं। ये सबसे उनकी विचार का मूल, उनकी चिंता का मूल विषय था कि ये बड़ा खतरनाक रहेगा कि सेकंड क्लास सिटीजन बन जाए। और दूसरा अगर हम कारण सोचें, खुद से ही सोचें, तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो सिख धर्म पंच ककारों, पंच ककारों अर्थात केस, कंगा, कृपाण, कच्छा और कटार, सॉरी कटार नहीं कड़ा, ये पांच ककारों गुरु नानक देव जी के द्वारा धारण करने की बात की गई। और अस्त्र को भी धारण करते हैं, जैसे कि हम जानते हैं कृपाण। और इतिहास गवाह है कि सिखों ने अपनी तलवार हमेशा अन्याय के विरुद्ध उठाई, कमजोरों के, आ, कमजोरों के रक्षा करने के लिए उठाई। एक यूट्यूब पे और काफ़ी एक मजाक भी वायरल है, सरदार के बारह बज गए, आप देखेंगे तो उसके पीछे की इतिहास यही है कि जब जो, आ, जो आक्रमणकारी शासक होते थे, Islamic आक्रमणकारी, और यहाँ से हिंदू महिलाओं और बच्चियों का अपहरण करके ले जा रहे होते थे, तो वो सिख ही होते थे जो उनकी रक्षा करते थे। अब अंबेडकर जी या हम सोचें तो चूंकि सिख धर्म में हिंसा की एक, एक गौण बात है और भारत की सामाजिक व्यवस्था की बात करें तो दलितों का शोषण होता था और हो भी रहा है, अभी तमाम न्यूज़ खबरों में देखा है। अगर हो सकता था कि सिख धर्म अपनाते, पंच ककार धारण करते, और अगर शेड्यूल कास्ट के प्रति या दलितों के प्रति अत्याचार होता तो एक वर्ग संघर्ष की स्थिति भी हो ही सकती थी। ये हम अनुमान लगा रहे हैं, अंबेडकर जी ने ऐसे कोई विचार नहीं दिए, लेकिन हो सकता था कि एक वर्ग संघर्ष, चूंकि अंबेडकर जी ने मार्क्सवाद के वर्ग संघर्ष को सिरे से नकार दिया, उनका मानना था कि संघर्ष, हिंसात्मक संघर्ष तो खतरनाक है देश के लिए, देश की एकता और अखंडता के लिए, तो हो सकता था इसी वजह से सेकंड क्लास सिटीजन, ये मूल उनका कारण था, इस वजह से उन्होंने सिख धर्म से दूरी बना ली। अब बचा बौद्ध धर्म, बचा क्या उनके विचारों में तो सबसे पहले ही बौद्ध धर्म था। अब हम बौद्ध धर्म पे आते हैं कि बौद्ध धर्म को क्यों अपनाया उनके द्वारा, क्यों अपनाया गया। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं कि जो उनके स्टेटमेंट, तो उन्होंने क्या कहा अंबेडकर जी क्या कहते हैं कि जीसस ईसाइयों के यीशु हुआ था, ईसाइयों के जो ईसा मसीह हुए वो अपने आप को सन ऑफ गॉड कहते हैं, मैं ईश्वर का पुत्र हूं। जो पैगंबर मोहम्मद साहब हुए वो अपने आप को मैसेंजर ऑफ गॉड, उनके द्वारा बताया गया कि वो पैगंबर हैं, ईश्वर के दूत हैं। उसके बाद हिंदू धर्म की बात करें तो कृष्ण जी क्या कह रहे हैं कि वो देवताओं के देवता हैं, परमेश्वर हैं, गॉड ऑफ गॉड्स। तो ये सभी एम्बिग्यूटी है। अंबेडकर जी क्या कहते हैं कि एकमात्र अगर हम Buddha, उन्होंने Buddha के संबंध में कहा कि एक तरफ को ईसा मसीह जी कह रहे हैं कि वो ईश्वर के पुत्र हैं, पैगंबर मोहम्मद साहब कह रहे हैं कि वो ईश्वर के दूत हैं, कृष्ण भगवान कह रहे हैं कि वो देवताओं के देवता हैं, परमेश्वर हैं, लेकिन केवल Buddha ही ऐसे हैं जिन्होंने सामान्य इंसान के बच्चे के तौर पर जन्म लिया, वो किसी भी प्रकार की उन्होंने अलौकिक कृत्य नहीं किए, शक्तियों का ऐसे अलौकिक शक्तियों का प्रदर्शन नहीं किया और एक साइंटिफिक विज्ञान सम्मत बातें की। ये बातें अंबेडकर जी को बहुत आकर्षित की और समानता स्वतंत्रता को बढ़ावा देने वाला रहा। जो Buddha, जो गौतम Buddha जी रहे वो क्षत्रिय वर्ण के थे, लेकिन फिर भी उन्होंने ज्ञान का रास्ता अपनाया और लोगों को अहिंसा का मार्ग दिखाया। अंबेडकर जी इन सभी बातों से काफी आकर्षित हुए। तो अंबेडकर जी के द्वारा इन्हीं सब बातों से आकर्षित होते हुए Buddha धर्म को स्वीकार करने की बात की गई। और इसी परिणाम हम देखते हैं कि उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ छप्पन में अंबेडकर जी के द्वारा बौद्ध धर्म को अपनाया गया। बौद्ध धर्म को अपनाया क्या गया? बौद्ध धर्म में एक नवीन संप्रदाय नवयान का प्रतिपादन ही कर दिया गया। इसको अभी हम आगे डिस्कस करेंगे डिटेल में। ये सभी उनको अंबेडकर जी के बौद्ध धर्म, सिख धर्म, इनके प्रति हमने बातों को जाना और उन्होंने किस प्रकार बौद्ध धर्म को एक्सेप्ट किया, <clears throat> उन चीजों को डिस्कस किया। अब जो नवयान है, MPPSC में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, नवयान फाइव मार्क का, थ्री मार्क का, किसी भी प्रकार से। तो अभी हमने क्या देखा, बौद्ध धर्म से आकर्षित हो रहे हैं क्योंकि बौद्ध धर्म विज्ञान सम्मत है, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व को बढ़ावा देने वाला है। जब अहिंसा होगी, समाज में अहिंसा होगी तो अपने आप भाईचारा बढ़ेगा, व्यापार बढ़ेगा, उन्नति होगी। तो उसी बौद्ध धर्म से आकर्षित होते हुए उन्होंने बौद्ध धर्म का काफी डिटेल से एनालिसिस किया। जापान गए, श्रीलंका की भी यात्राएं की। अब चूंकि हम जानते हैं कि भारत को छोड़कर पूरी दुनिया में बौद्ध धर्म फैला हुआ है, चीन, जापान, कोरिया, या फिर हम दक्षिण एशिया, दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों को देख लें तो वियतनाम वगैरह भी, थाईलैंड, थाईलैंड वगैरह भी, वहाँ पर भी बौद्ध धर्म काफ़ी प्रचलित है। लेकिन बौद्ध धर्म की अलग अलग शाखाएं हैं। इतिहास में पढ़ते हैं कि बौद्ध धर्म की अलग अलग शाखाएं हैं, जैसे कि थेरवाद, महायान, वज्रयान। तो अंबेडकर जी के द्वारा थेरवाद, महायान, वज्रयान, इन सभी बातों को अस्वीकार कर दिया गया। उनके द्वारा कहा गया कि ये गौतम Buddha की मूल बातें हैं ही नहीं, Buddha ने ऐसा कहा नहीं, ये तो बाद में जोड़ दी गई। थेरवाद अलग अलग संप्रदाय प्रचलित हुए, अलग अलग विचारक भी हुए, वो उन सभी को नकार दिया अंबेडकर जी के द्वारा। उन्होंने चार आर्य सत्यों को भी नकार दिया। अंबेडकर जी कहते हैं सर्वम दुखम दुखम, अगर पूरी दुनिया दुख है तो फिर जीने का मकसद ही क्या है, इसको नकार दिया। उन्होंने कहा कि गौतम Buddha ने ऐसा कुछ नहीं कहा। कर्म सिद्धांत को भी नकार दिया और निर्वाण और पुनर्जन्म, इन सभी बातों को उन्होंने नकार दिया। कर्म सिद्धांत, निर्माण और पुनर्जन्म को इसलिए नकारा क्योंकि उनका मानना था कि जो तीन सिद्धांत है, कर्म सिद्धांत, निर्माण और पुनर्जन्म, ये अलौकिक अलौकिक दुनिया की बातें करते हैं। मतलब जो वर्तमान में चल रहा है उसकी बातें नहीं करते, ये दुनिया, अलौकिक दुनिया को ज़्यादा प्रोत्साहित करते हैं, उसकी ओर झुकाव को बढ़ाते हैं। तो उनके द्वारा कर्म सिद्धांत, निर्वाण और पुनर्जन्म, इन तीनों को नकार दिया गया, लेकिन जो अष्टांगिक मार्ग है Buddha का, उसको स्वीकार किया गया। तो हम हमने देखा कि जो नवयान है, चौदह अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन उन्होंने बौद्ध धर्म ग्रहण किया और इसी इसी दरमियान उन्होंने नवयान संप्रदाय का प्रतिपादन किया। नवयान संप्रदाय क्या है कि जो पारंपरिक बौद्ध धर्म में संशोधन है, ये नवयान असंप्रदाय है। इसी ऐसी क्रम में उनका एक जो स्टेटमेंट है, इस नवयान संप्रदाय का प्रतिपादन करते हुए उनका जो स्टेटमेंट रहा, जो तेरह अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन को दिया गया, उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। तो वो कहते हैं कि मैं स्वीकार करता हूँ कि मैं Buddha धर्म का पालन करूंगा, जो मूल शिक्षाएं हैं बौद्ध धर्म की, गौतम Buddha के द्वारा कहेंगे, उनका पालन करूंगा। हीनयान या जो महायान है उन सभी बातों को अपने से दूर रखेंगे, इत्यादि इत्यादि बातें की गई। अब आ, आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ने के क्रम में जो जो नवयान था उसके क्रम में उन्होंने बाईस प्रतिज्ञाएं बाईस प्रतिज्ञाओं की बात कही नवयान संप्रदाय के अंतर्गत। अब इन बाईस प्रतिज्ञाओं को थोड़ा थोड़ा देखें, मोटे तौर पर देखें तो हम पाते हैं कि सबसे पहले जो पांच प्रतिज्ञाएं हैं उनमें मोटे तौर पर हिंदू धर्म की जो धार्मिक मान्यताएं हैं, जैसे कि ब्रह्मा विष्णु महेश इत्यादि की पूजा करना, उनको इन्होंने नकार दिया। उन्होंने कहा कि जो ब्राह्मण हिंदू धर्म की जो मान्यताएं हैं, जो पद्धति है, उपासना पद्धति, उसको नकारिए सबसे पहले। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि जो हिंदू धर्म में कर्मकांड हैं, जो हिंदू धर्म में कर्मकांड हैं उनको नकारिए, जैसे कि श्राद्ध श्राद्ध वगैरह, पिंडदान करना, इस इन सभी बातों को नकारिए। और आ, किसी भी प्रकार के ब्राह्मणों को समारोह वगैरह में आमंत्रित करना, उनके द्वारा शादी ब्याह इत्यादि कार्यक्रम किए जाना, जो कर्मकांड संबंधी, इनको नकारने की बात की गई। तो मोटे तौर पर हम देखें तो एक तो उनके द्वारा जो उपासना पद्धति, हिंदू धर्म की उपासना पद्धति, उसको नकारने की बात कही गई, और दूसरा जो कर्मकांड, ये प्रतिज्ञाओं के माध्यम से डिटेल में आप देख लेना। अब मैं हम समूह में देखते हैं, एक उपासना, एक कर्मकांड पद्धति। अब बाईस प्रतिज्ञाओं के आगे बढ़ने के क्रम में हम देखें तो जो नौ से लेकर बारहवीं प्रतिज्ञा है, इनमें हम पाते हैं कि बौद्ध धर्म से प्रेरित होकर बौद्ध धर्म की स्थापना के लिए, जैसे कि समानता की स्थापना के लिए, महा अष्टांगिक मार्ग के अनुसरण करने के लिए, और Buddha द्वारा बताए गए दस परिमिताओं, ये बौद्ध धर्म से प्रेरित।
पहले उन्होंने हिंदू धर्म की जो उपासना पद्धति है, गलत उपासना पद्धति है, उसको हटाने की बात कही, कर्मकांडों को हटाने की बात की। अब बौद्ध धर्म की बातों को मानने की बात कर रहे हैं। फिर बौद्ध धर्म की और प्रेरित हो गए, बौद्ध धर्म की जो और बातें हैं, जैसे कहें तो जो निषेधात्मक प्रतिज्ञा हैं उनको बताते हुए बौद्ध धर्म से आकर्षित होते हुए वो कहते हैं कि जैसे कि जो दया भाव है, करुणा है, इन सभी बातों को मानने की बात करते हैं। चोरी ना करना, झूठ नहीं बोलना, शारीरिक पाप नहीं करना, ये सभी प्रतिज्ञाएं उनके द्वारा बताया गया बाईस प्रतिज्ञाओं के अंतर्गत। ये हो गई सत्रह प्रतिज्ञाएं। अब सत्रह के बाद जो अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, इनमें क्या करते हैं वो कि मानव विकास, मानव की वैज्ञानिक सोच, मानव की वैज्ञानिक सोच की स्थापना की बात करते हैं। और इसी क्रम में उनके द्वारा तमाम अठारहवीं, उन्नीसवीं, बीसवीं, इक्कीसवीं और बाईसवीं प्रतिज्ञा की बात की गई। ये हमने उनके बाईस प्रतिज्ञाओं के कॉन्टेक्स्ट को जाना, उनके द्वारा बौद्ध धर्म से आकर्षित, वो बौद्ध धर्म से क्यों आकर्षित हुए, इन सभी को जाना। अब आगे बढ़ते हैं तो उनके अब धार्मिक विचारों पर आते हैं। हमने उनके जो धार्मिक विचारों का एवोल्यूशन हो रहा है, उनका विकास हो रहा है, उनके धार्मिक विचारों, उनके विचारों का वो हमने डिस्कस किया कि किस प्रकार जो सामाजिक समस्याएं हैं, आर्थिक समस्याएं हैं, उनका उनका कारण वो आ, सामाजिक संरचना, हिंदू धर्म की सामाजिक संरचना में देखते हैं, उसके सुधार हेतु कार्य भी करते हैं। कार्य कैसा करते हैं कि धर्म परिवर्तन करने की बात करते हैं। अब धार्मिक विचारों पर आते हैं तो हम पाते हैं कि उन्होंने धर्म का निषेध नहीं किया, उन्होंने बौद्ध धर्म को अपनाया, वो धर्म को आवश्यक मानते हैं। अंबेडकर जी जो उनका धर्म के प्रति दृष्टिकोण है, मिश्रित दृष्टिकोण, धर्म को आवश्यक मानते हैं। उनका मानना था कि निजी क्षेत्र है और समाज के नैतिक जीवन में धर्म को स्थान दिया जाना चाहिए। निजी क्षेत्र, पर्सनल लाइफ और समाज में धर्म को स्थान दिया जाना चाहिए, लेकिन इस धर्म का आधार मानव विवेक, अच्छा विवेक होना चाहिए, गुड विजडम होना चाहिए, मतलब साइंटिफिक विज्ञान सम्मत होना चाहिए। और धर्म, चूंकि उनका मानना था कि धर्म लोगों के लक्ष्यों को ऊपर उठाता है, नैतिकता को बढ़ावा देता है। धर्म लोगों के लक्ष्यों को ऊपर उठाता है, नैतिकता को बढ़ावा देता है और लोगों में परोपकार और एक दूसरे के लिए सरोकार। कोई भी धर्म हो, सब धर्म एक दूसरे के प्रति परोपकार और एक दूसरे के लिए सरोकार को बढ़ावा देता है। इससे क्या होता है कि एकता का बढ़, एकता बढ़ती है, समाज में एकता का विकास होता है। और जब एकता का विकास होगा तो बंधुता का विकास होगा। परोपकार, एक दूसरे के सरोकार, सरोकार से एकता बढ़ रही है और एकता बंधुता, समानता, स्वतंत्रता, बंधुता। उनका धार्मिक विचार है कि धर्म इन सभी मूल्यों को, ऐसा धर्म होना चाहिए जो इन सभी मूल्यों को बढ़ावा दे। ये धर्म के प्रति दृष्टिकोण को जाना। अब आते हैं कि किस प्रकार वो धर्म और ब्राह्मणवाद को अलग कर रहे हैं।
धर्म और ब्राह्मणवाद, ब्राह्मणवाद जो मनुस्मृति से प्रेरित है, मतलब ब्राह्मण ही सर्वश्रेष्ठ है, वर्गीकरण, चातुर्वर्ण व्यवस्था, इन सभी चीज़ों को नकारते हुए वो अंतर करते हैं धर्म और ब्राह्मण में। धर्म के ऊपर तो विचारों को जाना कि धर्म अच्छी चीज़ है, समाज में नैतिकता को बढ़ाती है, एक दूसरे सरोकार एकता को बढ़ाती है, बंधुता को बढ़ाती है। अब जो ब्राह्मणवाद है तो अंबेडकर जी कहते हैं कि ब्राह्मणवाद श्रेणीबद्ध असमानता को बढ़ावा देता है। श्रेणीबद्ध असमानता, श्रेणीबद्ध तो असमानता के सिद्धांत पर स्थापित है। वर्ण व्यवस्था में हमने देखा श्रेणीबद्ध असमानता, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, और योग्यता के सिद्धांत की अपेक्षा करता है। योग्यता के सिद्धांत की, योग्यता के सिद्धांत को हतोत्साहित करता है। हमने देखा किस प्रकार कंपटीशन को खत्म कर रहा है। और योग्यता के सिद्धांत की अपेक्षा जन्म के सिद्धांत को प्रोत्साहित करता है। मतलब जिस वर्ण में जिसका जन्म हो गया वो ही श्रेष्ठ है, मतलब ब्राह्मण जन्म से श्रेष्ठ है, क्षत्रिय का जन्म अगर किसी का जन्म क्षत्रिय वर्ण में हुआ है तो वो जन्म से श्रेष्ठ है अन्य वर्ण के तुलना में। और जो ब्राह्मणवाद है वो विवेक बुद्धि की अपेक्षा कर्मकांड और पुरोहिती का समर्थन करता है। वर्ण व्यवस्था में हमने जाना, वर्ण व्यवस्था के क्रम में हमने जाना कि किस प्रकार की जो ब्राह्मणवाद है, मनुस्मृति प्रेरित ब्राह्मणवाद है, वो बुद्धि विवेक का हनन कर रहा है, मतलब लोगों पे निरुक्ताएं थोप रहा है और कर्मकांड और पुरोहिती का समर्थन कर रहा है। और हम देखें तो जो ब्राह्मणवाद है वो नैतिक मूल्यों, नैतिक मूल्यों पर उसका जो सिद्धांत है, ब्राह्मणवाद का मनुस्मृति का सिद्धांत है, वो उसमें नैतिक मूल्यों का अभाव है, ऐसे दृष्टिकोणों का अभाव है जो नैतिकता को बढ़ावा दें। ये सभी बातें उन्होंने धर्म और ब्राह्मणवाद, अंबेडकर जी के द्वारा धर्म और ब्राह्मणवाद को अलग-अलग करते हुए, सेग्रीगेट करते हुए इन सभी बातों को डिस्कस किया गया कि ब्राह्मणवाद की ये विशेषताएं हैं जो कि देश समाज की एकता के लिए और अखंडता के लिए खतरनाक हैं। उनके द्वारा ब्राह्मणवाद को नकारा गया, मूल रूप से उनके द्वारा ब्राह्मणवाद को नकारा गया। उनका दुश्मन कोई जाति नहीं थी, कोई जैसे कि लोग वर्तमान में उनको प्रचारित कर दिया जाता है कि वो सवर्ण विरोधी थे, ऐसा कुछ नहीं है। वो केवल इस विचारधारा, जिस प्रकार Gandhi जी कहते हैं कि पाप से घृणा करो पापी से नहीं, उसी प्रकार अंबेडकर जी भी कह रहे हैं कि ब्राह्मणवाद खतरनाक है, लोग सही हैं, लोगों की सोच को बदलना है। इसी के लिए अंबेडकर जी क्या कहते हैं, इसी के लिए अंबेडकर जी कहते हैं कि चिंतन में विवेक को हमेशा प्राथमिकता दी जानी चाहिए। विवेक, विवेक बोले तो कंसाइंस, ये विवेक गलत लग गया है, विवेक को कंसाइंस कहेंगे। तो वो क्या कहते हैं अंबेडकर जी, विवेक विवेक के संबंध में अंबेडकर जी क्या विचार हैं कि वो विवेक को व्यवहारिक मानते हैं, ना कि मीमांसकीय या फिर गोपनीय, मतलब बुद्धि ज्ञान को तो गोपनीय रखा ही नहीं जाना चाहिए। और दूसरा क्या कहते हैं कि जो विवेक ऐसा होना चाहिए जो विज्ञान और आधुनिक प्रौद्योगिकी को प्रोत्साहित करे। वो बोलते हैं कि विवेक तो मानव विवेक की उत्पत्ति, जो विज्ञान और प्रौद्योगिकी की है वो मानव विवेक की उत्पत्ति ही है। मानव विवेक विज्ञान में आज हम देखते हैं तमाम टेक्नोलॉजी डेवलप हुई है, ये कोई ईश्वर ने थोड़ी दे दी है। आज इजराइल तमाम एक से एक स्पेशल हथियार बना रहा है, अमेरिका एक से एक स्पेशल हथियार बना रहा है, तो कोई गॉड गिफ्टेड थोड़े ही है, सब इंसानों की विवेक की ही पैदाइश है। ये सब अंबेडकर जी कह रहे हैं। और अंबेडकर जी कह रहे हैं कि जो विवेक ही है कि जो मिथकों, रीति रिवाजों और अंधविश्वासों पर विजय का माध्यम है।
विवेक के माध्यम से ही हम गलत रूढ़ियों को दूर कर सकते हैं। विवेक बोले तो साइंटिफिक टेम्परामेंट, जो जवाहरलाल नेहरू जी का साइंटिफिक टेम्परामेंट है वही अंबेडकर जी का विवेक है। जो नेहरू जी का साइंटिफिक टेम्परामेंट है वही अंबेडकर जी का विवेक है, जो कि जिसके माध्यम से हम ऐसे दृढ़ विश्वासों, गलत विश्वासों को दूर कर सकें जो कि समाज की एकता और अखंडता के लिए खतरा है। अब आते हैं अंबेडकर जी के राजनीतिक विचारों पर। मोस्ट इंपॉर्टेंट उनके राजनीतिक विचार, किस प्रकार वो राजनीति को देखते हैं, तो बहुत सारे विचार हैं, काफ़ी बड़ा, काफ़ी डिस्कशन रहेगा, तो वन बाय वन देखते हैं। सबसे पहले पूरे विचारों को जान लेते हैं कि हम आगे क्या क्या डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आता है स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व, कि स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के क्षेत्र में उनके क्या विचार हैं, के लिए क्या विचार है, सॉरी अधिकार की अवधारणा, वो अधिकार की अवधारणा क्या दे रहे हैं, संसदीय लोकतंत्र का समर्थन कर रहे हैं, सकारात्मक उपायों, सकारात्मक उपाय अर्थात अफर्मेटिव एक्शन बोले तो आरक्षण, रिजर्वेशन, इसकी बात कर रहे हैं, धर्मनिरपेक्ष राज्य का समर्थन कर रहे हैं, लोक कल्याणकारी राज्य का समर्थन कर रहे हैं, धर्मनिरपेक्ष, धर्मनिरपेक्ष के बाद लोक कल्याणकारी राज्य, उसके बाद राज्य समाजवाद, राज्य समाजवाद बोले तो आ, social स्टेट सोशलिज्म, ये गलत लग गया है, सो, स्टेट सोशलिज्म होगा, राज्य समाजवाद का समर्थन कर रहे हैं, पूंजीवाद की आलोचना कर रहे हैं, उदारवाद की आलोचना कर रहे हैं। उसके बाद मार्क्सवाद, मार्क्सवाद से प्रभावित ही भी हैं, कुछ मूल्य मार्क्सवाद के वो स्वीकार करते हैं कि ठीक है, लेकिन मार्क्सवाद की आलोचना भी करते हैं और घोर आलोचना करते हैं। और भारतीय विभाजन, पाकिस्तान के ऊपर उनके राजनीतिक विचार क्या रहे उनको डिस्कस करेंगे, कश्मीर के संबंध में उनके विचार, ये सभी राजनीतिक विचारों के अंतर्गत ही आ जाते हैं, उनको डिस्कस करेंगे। राष्ट्रवाद, जो राष्ट्रवाद है और देश की रक्षा संबंधी विचार हैं, रक्षा, देश की रक्षा के करने के क्रम में वो हिंसा की किस प्रकार बात कर रहे हैं उनको डिस्कस करेंगे। पूरे विचारों में हिंसा की मनाही करते हैं अंबेडकर जी, हमेशा हिंसा की मनाही की है उन्होंने, मार्क्सवाद की घोर आलोचना करते हुए हिंसा की मनाही करते हैं, लेकिन अंतिम चरण के रूप में हिंसा की वकालत भी करते हैं। फिर आखिरी में डिस्कस करेंगे कि विदेश नीति संबंधी उनके क्या विचार हैं, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, ये भी राजनीतिक विचारों के अंतर्गत ही आ जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले आते हैं स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के ऊपर कि अंबेडकर जी इसको ही महत्वपूर्ण क्यों मानते हैं, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व को ही। तो अंबेडकर जी के द्वारा <clears throat> सैद्धांतिक तौर पर सबसे पहले कहा गया कि स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व किसी भी आधुनिक राष्ट्र की जननी है, ये तो होना ही चाहिए, तभी एक आधुनिक राष्ट्र सस्टेन कर सकता है। उनके द्वारा कहा गया कि समता विहीन स्वतंत्रता, समता विहीन स्वतंत्रता समता विहीन स्वतंत्रता व्यक्तिगत पहलुओं को नष्ट कर देती है। अंबेडकर जी क्या कह रहे हैं कि समानता स्थापित कर दी, जैसे कि मार्क्सवाद। मार्क्सवाद क्या कहता है? समाजवाद की स्थापना करो, मतलब पूंजीवाद का खत्म कर दो, हर समानता स्थापित कर दो, हर व्यक्ति के पास कुछ ना कुछ मूलभूत आवश्यकताएं पूरी होने होना ही चाहिए। तो अंबेडकर जी क्या कह रहे हैं कि समता विहीन स्वतंत्रता, अगर स्वतंत्रता नहीं होगी और समता होगी तो ये व्यक्तिगत पहलुओं व्यक्तिगत पहलुओं व्यक्तिगत पहलुओं को बोले तो इनोवेशन, इसको नष्ट कर देगी। और इसी क्रम में अंबेडकर जी क्या कह रहे हैं कि अगर स्वतंत्रता विहीन समता होगी, स्वतंत्रता विहीन समता होगी जो कि पूंजीवाद है, घोर पूंजीवाद। अंबेडकर जी कह रहे हैं कि स्वतंत्रता विहीन समता होगी, मतलब स्वतंत्रता है नहीं, सॉरी स्वतंत्रता नहीं है, स्वतंत्रता विहीन समता। सॉरी मैं थोड़ा सा गलत डिस्कस कर लिया अपन अभी। अंबेडकर जी कह रहे हैं, जो अभी हम डिस्कस किए, थोड़ा सा रिवर्स करते हैं कि जो स्वतंत्रता विहीन समता है, जो हमने शुरुआत में डिस्कस किया कि समता विहीन स्वतंत्रता, समता विहीन स्वतंत्रता, सॉरी ये मैं गलत बोल दिया था, ये पूंजीवाद का लक्षण है। मतलब समता नहीं होगी, स्वतंत्रता होगी। जब समता नहीं होगी स्वतंत्रता होगी तो क्या होगा कि कुछ लोगों, कुछ लोग, कुछ लोगों का बहुसंख्यकों पर, बहुसंख्यकों पर आधिपत्य, प्रभुत्व स्थापित हो जाएगा। कुछ लोगों का बहुसंख्यकों पर प्रभुत्व स्थापित हो जाएगा अगर समानता की स्थापना नहीं की गई, स्वतंत्रता स्वतंत्रता की स्थापना की गई। ये पूंजीवाद में हम देखते हैं, पूंजीवादी की आलोचना के अंतर्गत हम देखेंगे कि किस प्रकार समता विहीन स्वतंत्रता जो माइनॉरिटीज हैं, गरीब लोग हैं, डिप्रेस्ड क्लास है, उसको, उनके, उसको अत्याचार को बढ़ा रही है। और इसी क्रम में अंबेडकर जी क्या कह रहे हैं कि जो स्वतंत्रता विहीन समता होगी, जो स्वतंत्रता विहीन समता, जैसा कि मार्क्सवाद सुझाता है, मार्क्सवाद मतलब स्वतंत्रता मत दीजिए लोगों को, व्यापार की स्वतंत्रता मत दीजिए, आर्थिक स्वतंत्रता मत दीजिए, समानता स्थापित कर दीजिए। अंबेडकर जी इसको भी गलत कह रहे हैं। अंबेडकर जी का कहना है कि स्वतंत्रता विहीन समता व्यक्तिगत पहलुओं, व्यक्तिगत पहलुओं को नष्ट कर देगी, इनोवेशन को नष्ट कर देगी। अंबेडकर जी समता विहीन स्वतंत्रता की मनाही करते हैं और स्वतंत्रता विहीन समता की मनाही करते हैं। और इसी क्रम में वो आगे क्या कहते हैं कि जो बंधुत्व है, जो बंधुत्व है, अगर बंधुत्व नहीं होगा तो स्वतंत्रता और समानता दोनों अपने आदर्श मार्ग से विचलित हो जाएंगे। अगर वर्तमान में हम देखें तो रघुराम जो हमारे भूतपूर्व गवर्नर हैं आरबीआई के, उनके द्वारा कहा गया कि social हार्मनी बहुत ज़रूरी है। उन्होंने श्रीलंका का उदाहरण देते हुए बताया कि अगर माइनॉरिटीज़ के अधिकार सुरक्षित नहीं होंगे, समाज में बंधुता नहीं होगी, तो गृहयुद्ध वगैरह होंगे, समाज की, देश की आर्थिक संरचना विरूपित होगी और आर्थिक नुकसान होगा। तो अंबेडकर जी भी यही कह रहे हैं कि जो बंधुत्व नहीं होगा तो स्वतंत्रता समानता का कोई मूल्य नहीं रहेगा, वो अपने मार्ग से विचलित हो जाएंगे। इस प्रकार हमने देखा कि अंबेडकर जी स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व तीनों को स्थापित करने की बात करते हैं। इसी क्रम में उनके द्वारा कहा गया कि लोकतंत्र की स्थापना की जानी चाहिए। अब आते हैं अधिकार की अवधारणा कि अंबेडकर जी के विचारों में अधिकार क्या है। अभी हमने देखा स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व, ये तीन संकल्पना उनके द्वारा बहुत जोर दिया गया। अब इनकी स्थापना के लिए अधिकार, राइट्स, तो वो क्या कहते हैं, मानवाधिकारों का समर्थन करते हैं अंबेडकर जी। मानवाधिकार तो होने ही चाहिए, बेसिक ह्यूमन राइट्स। उसी क्रम में हमने देखा कि 1928 में वो उन्नीस सौ अट्ठाईस में पानी की, जो पानी पीने का अधिकार है, महार सत्याग्रह करते हैं। ईश्वर के दर्शन का अधिकार है, उन्नीस सौ तीस में वो आ, मंदिर में आंदोलन चलाते हैं, सत्याग्रह करते हैं। तो अंबेडकर जी कहते हैं कि जो अधिकार की अवधारणा है, मानवाधिकारों का समर्थन करते हैं। और जो उदार व्यक्तिवाद, जो उदार व्यक्तिवाद अधिकारों की संकुचित अवधारणा प्रस्तुत करता है उसको नकारते हैं, सिरे से नकार देते हैं कि उदार व्यक्तिवाद जो अधिकारों की संकुचित अवधारणा प्रस्तुत करता है। उनके द्वारा संविधान सभा में या हर मंच पर अधिकारों के व्यक्तिगत और सामूहिक प्रकारों, व्यक्तिगत बोले तो पर्सनल लिबर्टी, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, और सामूहिक अधिकार बोले तो रिजर्वेशन, अफर्मेटिव एक्शंस, अल्पसंख्यकों के अधिकार, इन सभी अधिकारों की बात की गई कि व्यक्तिगत भी होने चाहिए अधिकार और सामूहिक भी अधिकार होने चाहिए। उसके बाद हम देखें तो नागरिकों के लिए राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक अधिकारों की उनके द्वारा बात की गई। वो कहते हैं कि अल्पसंख्यक, अल्पसंख्यक बात जो सांस्कृतिक अल्प समूह हैं, जो अल्पसंख्यक हैं, उनके अधिकारों की बात करते हैं। जैसे कि हम सभी जानते हैं आर्टिकल उनतीस, तीस और तीन सौ पचास का ये सभी वर्णन करते हैं कि अल्पसंख्यकों के अधिकार होना चाहिए। आर्टिकल तीन सौ पचास का तो बोलता है कि अल्पसंख्यकों की, की प्राथमिक शिक्षा उनकी मातृभाषा में होना चाहिए। अंबेडकर जी कहते हैं कि जो असमतावादी सामाजिक संरचना है, जो अधिकारों के बारे में बता रहे हैं कि जो असमतावादी सामाजिक संरचना है, असमतावादी सामाजिक संरचना बोले तो जाति व्यवस्था या वर्ण व्यवस्था, तो इसको तोड़ने के लिए, असमतावादी सामाजिक संरचना को तोड़ने के लिए वो एक श्रेष्ठ और स्वस्थ देश के निर्माण के लिए, श्रेष्ठ और स्वस्थ देश के निर्माण के लिए, स्वस्थ समाज के निर्माण के लिए और असमानतावादी सामाजिक संरचना को तोड़ने के लिए उन्होंने क्या कहा कि विशेष व्यवहार, उनके द्वारा विशेष व्यवहारों की बात की गई। विशेष व्यवहार वही रिजर्वेशन, उनके द्वारा कहा गया कि रिजर्वेशन सॉरी विशेष व्यवहार अफर्मेटिव एक्शंस डिप्रेस्ड क्लास के अधिकार हैं, ये अधिकार हैं, अधिकारों के तौर पर प्रोत्साहित किए जाना चाहिए अफर्मेटिव एक्शंस को, ताकि जो असमतावादी सामाजिक संरचना है उसको दूर किया जा सके और समाज एक श्रेष्ठ समाज का निर्माण किया जा सके। ये सभी हमने उनके अधिकारों के संबंध में उनके विचारों को जाना कि अधिकार क्या है, क्यों है और किस प्रकार होने चाहिए।
अब आते हैं उनके जो सकारात्मक उपाय, अफर्मेटिव एक्शंस। अभी हमने क्या डिस्कस किया कि वो अफर्मेटिव एक्शंस को, जैसे कि रिजर्वेशन, सकारात्मक उपायों को वो एक जो स्वस्थ समाज के निर्माण के लिए जरूरी बता रहे हैं। अब इन अफर्मेटिव एक्शंस को जान लेते हैं कि जो सकारात्मक उपाय हैं वो क्या हैं। तो वो आरक्षण की बात करते हैं, रिजर्वेशन की बात करते हैं, राजनीतिक क्षेत्र में भी और सरकारी क्षेत्र में भी। तो उनके द्वारा जो कहा गया, तो वो बोलते हैं कि जो रिजर्वेशन है, अधिकार है, वो समाज के नैतिक अंतःकरण की अपेक्षा एक गारंटी है, बेहतर गारंटी है। अगर रिजर्वेशन होगा तो वो एक बेहतर गारंटी है, क्योंकि उनका जब महात्मा Gandhi से उनके मतभेद हुए कि क्यों महात्मा Gandhi जी कह रहे थे ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है रिजर्वेशन वगैरह की, तो उनके द्वारा कहा गया कि महात्मा जी आपके जैसा इंसान तो हज़ारों वर्ष में पैदा होता है जो कि इतना नैतिक होता है, लेकिन पूरी दुनिया, पूरा देश तो नैतिक नहीं है, देश में समस्याएं हैं, शोषण भी है। तो उनके द्वारा कहा गया कि एक बार एक बार पक्का कर दिया जाए कि आरक्षण दिया जाना है, गारंटी दे दी जाए, संवैधानिक अफर्मेटिव सकारात्मक उपायों को संवैधानिकता दे दी जाए, संवैधानिक प्रावधान कर दिए जाए, तो ये समाज के नैतिक अंतःकरण से बेहतर हैं। जब अंबेडकर जी और Gandhi जी की हम लास्ट में डिस्कस करेंगे, तो अंबेडकर जी social मॉरल मॉरलिटी के स्थान पर कॉन्स्टिट्यूशनल मॉरलिटी को ज़्यादा तरजीह देते हैं, तवज्जो देते हैं। लेकिन नैतिक अंतःकरण की पूरी नकारते नहीं नैतिक अंतःकरण को, वो बोलते हैं कि समाज का नैतिक अंतःकरण तो प्राथमिक शर्त है। मतलब जो आरक्षण है, जो आरक्षण है उसको आ, समाज, जब तक समाज में नैतिक अंतःकरण नहीं होगा तब तक वो आरक्षण को मानेंगे नहीं, उसकी खिलाफत करेंगे। तो ये तो प्राथमिक शर्त है कि आवश्यक या प्राथमिक शर्त है कि लोगों के बीच नैतिक अंतःकरण हो ताकि वो आरक्षण या ऐसे सकारात्मक उपायों को स्वीकार कर पाएं। गरीबों के लिए विशेष योजना, महिलाओं के लिए विशेष योजनाएं, इन सभी बातों को स्वीकार कर पाएं। वो अंबेडकर जी स्वायत्त राजनीतिक प्रतिनिधित्व की बात करते हैं और सार्वजनिक पब्लिक सेक्टर में रोजगारों में आरक्षण की बात करते हैं। उनका मानना था कि जो जो विस्तृत सहायक निधि हैं, ये उपाय किए जाएंगे, विका, विकासात्मक उपाय किए जाएंगे और कल्याणकारी उपाय किए जाएंगे, इन्हीं के द्वारा डिप्रेस क्लास का कल्याण सुनिश्चित किया जा सकता है। इसके बाद जो अधिकारों की अवधारणा पर वो बोलते हैं कि अधिकारों की अवधारणा विशेष उपायों पर आश्रित होना चाहिए, विशेष उपायों पर आश्रित होना चाहिए, ना कि बहुसंख्यकों की सदिच्छा और कल्याण पर। मतलब मेजोरिटी की दया और कल्याण पर आश्रित नहीं होना चाहिए, जो अधिकारों पर आधारित, अधिकारों पर आधारित होना चाहिए कि ये अधिकार है, अफर्मेटिव सेक्शन, अफर्मेटिव एक्शन, उपचारात्मक उपाय एक डिप्रेस्ड क्लास का अधिकार है। इसके तौर पर वो कहते हैं, इसके आधार पर विशेष उपाय आश्रित होना चाहिए। और सामाजिक न्याय की जो सामाजिक न्याय है उसकी स्थापना के लिए, जैसे कि हम देखते हैं कि अनुच्छेद बत्तीस, अनुच्छेद बत्तीस क्या कहता है कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार। उसी प्रकार वो बोलते हैं कि सामाजिक न्याय अच्छी राज्य व्यवस्था के लिए कि अनिवार्य शर्त है, ये तो होना ही चाहिए, सामाजिक न्याय की स्थापना होना चाहिए। ये हमने उनके विचार जाने कि सकारात्मक उपायों अर्थात अफर्मेटिव एक्शन या कहें आरक्षण के संदर्भ में। अब आते हैं कि वो संसदीय लोकतंत्र का समर्थन करते हैं। लोकतंत्र में हम दो मूलतः विशेषताओं को देखते हैं, एक है अध्यक्षीय और एक है संसदीय, पार्लियामेंट्री। अध्यक्षीय व्यवस्था का सबसे आदर्श उदाहरण अमेरिका है और संसदीय व्यवस्था का आदर्श उदाहरण ब्रिटेन। लेकिन जब हम ये पॉलिटी का विषय है यहाँ संक्षेप में जानते हैं, अध्यक्षीय व्यवस्था का मूल जो विशेषता है वो है स्थायित्व। स्थायित्व ये पॉलिटिकल जो पॉलिटी विषय पढ़ते हैं और राज्य व्यवस्था पढ़ेंगे उसके अंदर डिस्कस करेंगे। तो अध्यक्षीय व्यवस्था का जो मूल विशेषता है वो है स्थायित्व। वही दूसरी ओर संसदीय व्यवस्था का जो मूल उद्देश्य है वो है <clears throat> रिस्पॉन्सिबिलिटी, रिस्पॉन्सिबल, रिस्पॉन्सिबल और अकाउंटेबल। जैसा कि हम सभी जानते हैं संसदीय व्यवस्था में विधायक चुन के आते हैं और वो विधायिका में जाते हैं। विधायक चूंकि जनता चुनती है वो जनता के प्रति भी जवाबदेह हैं और विधायिका के प्रति भी जवाबदेह हैं। और विधायिका में वही सदस्य होंगे जो जनता द्वारा चुने जाएंगे, राज्यसभा या फिर लोकसभा या फिर विधायिका, विधानसभा या फिर विधायिका, वो सॉरी विधान परिषद, तो जनता के द्वारा। लेकिन अध्यक्षीय व्यवस्था में हम देखते हैं कि जो जैसे कि राष्ट्रपति, अमेरिका का राष्ट्रपति होगा वो ऐसे लोगों को भी मंत्री बना सकता है या फिर डिपार्टमेंट दे सकता है जो कि चुने हुए नहीं है। ये सभी अध्यक्षीय और संसदीय व्यवस्था में हम देखा। अब संसदीय व्यवस्था को इसलिए क्यों अपनाया अंबेडकर जी के द्वारा, क्योंकि यही एकमात्र व्यवस्था है जो भारत जैसे विविधतापूर्ण देश को संतुष्ट करती है, क्योंकि ये लोगों को एकता में बांधती है। एक तो ये लोगों को एकता में बांधती है, एक कलेक्टिव मुद्दों को प्रोत्साहित करती है और दूसरा सामूहिक कार्य में लोगों को सहभागिता प्रदान करती है। हम जानते हैं भारत का देश विविधतापूर्ण है, अलग-अलग भाषाओं के देश रह-, लो-, भाषाओं के लोग रहते हैं, तो लोगों को एकता में बांधने के लिए उनके सभी के मुद्दों को प्राथमिकता रख पाएँ, सभी के मुद्दे आगे उठ पाएँ, उन सभी को संतुष्ट करती है एकमात्र व्यवस्था संसदीय व्यवस्था। अब आगे बढ़ते हैं तो धर्मनिरपेक्ष राज्य, उनके द्वारा धर्मनिरपेक्ष राज्य की बात की गई। उनका मानना था कि अगर राज्य का धर्म होगा तो वो न्याय नहीं कर पाएगा, सामाजिक न्याय की स्थापना नहीं हो पाएगी, और सामाजिक न्याय की स्थापना के लिए धर्मनिरपेक्ष राज्य का होना अति आवश्यक है। इस संबंध में वो धर्म, Gandhi जी के सर्वधर्म समभाव से अलग बात करते हैं। गा-, Gandhi जी का सर्वधर्म समभाव क्या कहता है कि सभी धर्मों को समान भाव से देखना चाहिए, लेकिन अंबेडकर जी क्या कह रहे हैं कि जो धर्मनिरपेक्ष, उनकी नज़रों में धर्मनिरपेक्षता है, उनकी नज़रों में धर्मनिरपेक्षता है, वो धर्म में संशोधन करने की बात करती है। मतलब राज्य और धर्म, एक और है राज्य और दूसरी ओर धर्म, मतलब राज्य का और धर्म का संबंध नहीं रहेगा सीधा प्रत्यक्ष तौर पर। लेकिन अगर धर्म में कोई बुराई है जो राज्य के लिए खतरा है, राज्य की विकास में बाधा है, उसको दूर कर दिया जाएगा। जैसे कि छुआछूत, जो जाति व्यवस्था की समस्या थी छुआछूत, उसको अनुच्छेद सत्रह के द्वारा समाप्त कर दिया गया। और भी तमाम समस्याएं जैसे कि तीन तलाक वाला मुद्दा भी। तो ये सभी धर्म में सुधार करने के धर्मनिरपेक्ष राज्य के विचार थे अंबेडकर जी के द्वारा कि धर्मनिरपेक्ष राज्य होना चाहिए ताकि ऐसी नीतियों की स्थापना की जा सके जो एक आधुनिक और स्वस्थ समाज का निर्माण करे, ना कि रूढ़ी आधारित या किसी भी प्रकार की अन्य कमी समाज में होना चाहिए। उसके बाद आते हैं वो लोक कल्याणकारी राज्य की बात करते हैं। अभी धर्मनिरपेक्ष राज्य की धर्म, उनका मानना था कि धर्मनिरपेक्ष राज्य होगा तो वो लोगों के आ, लोगों के कल्याण की ज़्यादा अच्छे तरीके से काम कर पाएगा और ऐसी व्यवस्था की स्थापना कर पाएगा जो कि सभी के लिए अनुकूल हो। फिर वो क्या कहते हैं कि लोक कल्याणकारी राज्य, मतलब राज्य ऐसा होना चाहिए जनता का कल्याण करे, जनता के हितों को तरजीह दे, ना कि धार्मिक हितों को या जाति हितों को। उसके बाद आते हैं उनका social स्टेट सोशलिज्म, राज्य समाजवाद के बाद। तो राजकीय समाजवाद पर उनके विचारों को जानने से पहले हमको ये डिस्कस करना पड़ेगा कि ये विचार क्यों आया। तो हम पाते हैं कि जब औपनिवेशिक काल के दौरान औप औपनिवेशिक काल के दौरान हम पाते हैं कि अंग्रेजों के द्वारा भारत की आर्थिक लूट मचाई गई। आर्थिक लूट के, के क्रम में हमने जाना कि उत्सा पटनायक जो इतिहासकार हैं वो बताती हैं कि देश की 45 ट्रिलियन की आर्थिक लूट हुई। इसी क्रम में भारत के भूतपूर्व विदेश मंत्री शशि थरूर जी के द्वारा भी बताया गया कि जो अंग्रेजों के आगमन से पहले भारत की इकोनॉमी थी वो दुनिया में 23 परसेंट कंट्रीब्यूशन रखती थी, लेकिन जब अंग्रेज गए, लौट के गए, तो ये कंट्रीब्यूशन मात्र भारत का तीन परसेंट, चार सॉरी चार परसेंट बचा, मतलब हम तेईस परसेंट से चार परसेंट पर आके लुढ़क गए। और इसी संबंध में विलियम डिग्बी का जो अंग्रेजी एक लेखक रहा, उसका भी एक, उसने अपने लेखन कार्य में बताया कि अठारह सौ चौवन से लेकर 1901 तक भारत में 2.8 करोड़ लोग मारे गए अकाल के कारण। एक ऐसा और अकाल 1943 में पड़ा पश्चिम बंगाल में, जिसमें कि 30 लाख लोग मारे गए। अंग्रेजों का, अंग्रेजों के द्वारा भारत का डी industrialization किया गया, ये इतिहास में हम पढ़ते हैं, डी industrialization किया गया, उसके कारण यहाँ के उद्योग धंधे नष्ट हो गए। कृषि फिर उद्योग जो शहरों से लोगों का पलायन गाँव की तरफ हुआ, गाँव पर किसानी पर बोझ बढ़ा। इसी क्रम में अंग्रेजों के द्वारा कृषि का वाणिज्यीकरण किया गया। जब कृषि का वाणिज्यीकरण किया गया तो खाद्यान्न की कमी हुई, जिसके कारण हमने देखा अकाल पड़े और लोगों और भुखमरी से लोग मरे, बेरोजगारी बढ़ी, कृषि व्यवस्था चरमरा गई। अब इसी सभी समस्याओं के लिए एक तो है कृषि समस्या और दूसरा है मजदूर, गरीब, बेरोजगारी, सॉरी, एक है कृषि समस्या और दूसरी है बेरोजगारी। इन दोनों के समाधान के लिए अंबेडकर जी स्टेट सोशलिज्म की बात करते हैं। अंबेडकर जी कहते हैं कि इन दोनों के समस्या, कृषि, बेरोजगारी इत्यादि समस्याओं के समाधान के लिए स्टेट सोशलिज्म अति आवश्यक है, ताकि समाज जो समाजवादी मूल्यों की स्थापना की जा सके। अब आते हैं उदारवाद और पूंजीवाद की आलोचना पर। अंबेडकर जी के द्वारा उदार उदारवाद और पूंजीवाद की घोर आलोचना की गई, सीधे तौर पर आलोचना की गई। उदारवाद, पूंजीवाद अर्थात जैसे जो सिस्टम अमेरिका वगैरह में है, उसमें वो क्या कहते हैं कि वो स्वतंत्रता की संकुचित अवधारणा प्रस्तुत करता है। वहां पर स्वतंत्रता है लेकिन संकुचित है।
दूसरी बात करें तो सामाजिक और राजनीतिक संस्थाओं के प्रति उदासीन रवैया रखता है। सामाजिक जैसे कि पूंजीवादी समाज में क्या होता है कि जो मजदूर हैं, श्रमिक हैं, उनको हड़ताल करने के अधिकार नहीं होते, क्योंकि उनका मानना है कि हड़ताल करेंगे सामाजिक जो आर्थिक प्रक्रिया है वो बाधित होगी, इस प्रकार से अधिकार नहीं होना चाहिए। उनके शोषण को मजदूरों को कम से कम जो मिनिमम वेजेस सिस्टम है उसको नकारने की बात करता है। और औपनिवेशिक जो समानता की बात कर, असमानता को बढ़ाने की व्यवस्था है, औपचारिक सॉरी औपचारिक समानता को बढ़ावा देता है पूंजीवाद। पूंजीवाद क्या कहता है कि समानता है, अभी हमने देखा स्वतंत्रता की संकुचित अवधारणा प्रस्तुत करता है, संकुचित अवधारणा है मतलब बात बात में, बातचीत में ही स्वतंत्रता होगी, लेकिन औपचारिक औपचारिक असल तौर पर स्वतंत्रता स्थापित नहीं हो पाती है। और अल्पसंख्यकों की गहन असमानता है, ये जो अल्पसंख्यकों की अल्पसंख्यकों की गहन असमानता है, इसको आप जो my name is Khan movie है उसमें आप देख सकते हैं। My name is Khan movie को जब आप आखिरी में जाएंगे तब आप देखेंगे कि जो वहाँ पे काले लोग हैं वो कितनी दयनीय स्थिति में रह रहे हैं। जब बाढ़ आती है तो सब उनके घर मर सब डूब जाते हैं। ये पूंजीवाद के चेहरे को प्रत्यक्ष तौर पर दिखाता है अल्पसंख्यकों की गहन असमानता है। आर्थिक तौर पर उन्नत है अमेरिका, लेकिन फिर भी हम वहां पर नस्ली भेदभाव नस्ली भेदभाव देखने को मिलता है। और मास शूटिंग मास शूटिंग, लोगों को कोई आदमी आता है गन से शूट मार कर बच्चों को मार देता है, और ये सभी घटनाएं हमको अमेरिका में देखने को मिलती हैं पूंजीवादी समाज में। इन्हीं सभी की आलोचना कर रहे हैं अंबेडकर जी कि पूंजीवाद में अल्पसंख्यकों की गहन असमानता छिपी रहती हैं। और पूंजीवाद क्या करता है, जो औपनिवेशिक काल में शोषण किया गया देशों का, जो औपनिवेशिक से औपनिवेशिक शोषण और जो व्यापक अन्याय है उसको उचित ठहराता है, उसकी आलोचना नहीं करता। आज भी ब्रिटेन ने भारत से आज तक माफी नहीं मांगी जलियांवाला कांड के ऊपर। भारत में करीब तीन करोड़ से ज्यादा लोग मारे गए और जैसे कि आप उत्साह पटनायक जी ने बताया पैंतालीस ट्रिलियन से ज़्यादा की लूट हुई, फिर भी जो ब्रिटेन है उसने आज तक हमसे भारत से माफी नहीं मांगी। ऐसा ही अमेरिका का जापान का संबंध है। अमेरिका के द्वारा जापान में दो परमाणु बम गिराए गए, लाखों लोग मारे गए, लेकिन अमेरिका ने आज तक माफी नहीं मांगी। ये क्या करते हैं, जो पूंजीवादी समाज, जो पूंजीवादी व्यवस्था है वो औपनिवेशिक शोषण, जो कॉलोनाइजेशन के दौर का जो शोषण था उसको जायज ठहराती है कि हुआ तो हुआ, बात खत्म। ये सभी हमने अंबेडकर जी की जो पूंजीवाद और जो उदारवाद की जो आलोचना है उस सभी को डिस्कस किया। अब आते हैं मार्क्सवाद। मार्क्सवाद या कहें समाजवाद, इन सभी इस सिद्धांत के ऊपर। तो सबसे पहले जान लेते हैं किन किन मार्क्सवाद के किन किन सिद्धांतों से वो अंबेडकर जी सहमत हैं। तो अंबेडकर जी सहमत हैं वर्ग संघर्ष के सिद्धांत से, थोड़ा बहुत, मतलब उनका मानना था कि जब वैचारिक क्रांति होती है, केवल वैचारिक, हिंसात्मक नहीं, शारीरिक नहीं, वैचारिक क्रांति, वैचारिक क्रांति होगी तो ये समाज के लिए भलाई के लिए होती है। Buddha धर्म के संदर्भ में भी हम देखते हैं, Buddha का भी यही संदेश है। भारत में वैचारिक क्रांतियां हुई, Buddha जैन धर्म की क्रांतियां हुई, Buddha और महावीर स्वामी आए, उनके द्वारा तमाम विचारों को प्रतिपादित किया गया, अहिंसा को प्रोत्साहित किया गया, जिसके कारण समाज का उत्थान हुआ, आर्थिक उन्नति हुई। तो वर्ग संघर्ष ठीक है।
केवल इंटेलेक्चुअल लेवल पर, बौद्धिक लेवल पर। और अंबेडकर जी ये भी मानते हैं मार्क्सवाद की तरह ही कि जो दर्शन है उसका कार्य विश्व को बदलना है। विश्व को बदलना बोले तो प्योर बैक, मतलब दर्शन का कार्य प्योर बैक करना है, दुनिया को ज़्यादा शुद्ध करना है। मार्क्सवाद भी ये कहता है, अंबेडकर जी इसको मानते हैं। अब अंबेडकर जी भी जो मार्क्सवाद का सिद्धांत है कि एक, जो मूलभूत सिद्धांत कि विस्तृत सार्वजनिक स्वामित्व, मतलब स्टेट सोशलिज्म का हमने अभी देखा था, अंबेडकर जी स्टेट सोशलिज्म की बात कर रहे हैं, तो उस सिद्धांत से भी प्रेरित हैं कि मतलब जो बड़े स्टेट विस्तृत सार्वजनिक स्वामित्व है वो सरकार के पास होना चाहिए और व्यक्ति के लिए समान अवसर की मांग उनके द्वारा, जो मार्क्सवाद कहता है कि व्यक्ति के लिए अवसर होना चाहिए, थोड़ा बहुत मूलभूत आवश्यकताएं तो पूरी हों, इन सभी की अंबेडकर जी द्वारा समर्थन किया जाता है। अब ये सट्टा नहीं है, सत्ता है। तो अंबेडकर जी क्या कहते हैं, जैसे मार्क्सवाद कहता है कि सत्ता पर नियंत्रण रखने के लिए हिंसा की मार्क्सवाद वकालत करता है, अंबेडकर जी भी मानते हैं कि एक साधन के तौर पर, साध्य नहीं। अंबेडकर जी कहते हैं कि हिंसा साध्य नहीं है, हिंसा केवल साधन है ताकि मानवाधिकारों, स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व की स्थापना की जा सके। तो एक हिंसा को एक साधन के रूप में मानते हैं सत्ता पर नियंत्रण रखने के लिए और अच्छ, और अच्छे समाज के निर्माण के लिए दृढ़ जन कार्रवाई, मतलब पुलिस वगैरह दृढ़ जन कार्रवाई ताकि अच्छे समाज का निर्माण हो सके। इन सभी बिंदुओं को डिस्कस करते हैं, आ, समर्थन करते हैं अंबेडकर जी। क्यों करते हैं? क्योंकि हम सभी जानते हैं कि जैसे कि हिंदू धर्म में तमाम समस्याएं रहीं, जैसे छुआछूत, जातिवाद, उन सभी समस्याओं के समाधान के लिए थोड़ा बहुत हिंसा या फिर दृढ़ जन कार्रवाई की क्या जरूरी है, तमाम धार्मिक और तमाम सुधार की जरूरत हो, होती है। ये सभी हमने डिस्कस किए मार्क्सवाद के संबंध में अंबेडकर जी के जो विचार रहे, समर्थन के में जो विचार रहे, उनको हमने डिस्कस किया। अब वो मार्क्सवाद की आलोचना भी करते हैं, घोर आलोचना करते हैं, किन बिंदु की आलोचना करते हैं वो हम देखते हैं। तो जो वर्ग संघर्ष है, अभी वर्ग संघर्ष, इंटेलेक्चुअल वर्ग संघर्ष को वो अच्छा मान रहे हैं समाज के लिए, लेकिन दूसरी ओर अगर परिवर्तन वर्ग संघर्ष के द्वारा हो तो ये बड़ा घातक है। परिवर्तन बोले तो जैसे राजनीतिक परिवर्तन हिंसा के द्वारा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऐसे तो आ, लड़ते ही रहेंगे, पूरा देश के अंदर अस्थिरता आ जाएगी। तो वर्ग संघर्ष द्वारा गरीबी और शोषण को नहीं मिटाया जा सकता। उनका मानना है कि अगर आज कोई गरीब अमीर को मार देंगे, उनमें से कुछ अमीर हो जाएंगे गरीबों में से, फिर ये चलता रहेगा। ये गलत तरीका है। सबसे अच्छा तरीका है कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी की स्थापना करना, संवैधानिक प्रावधानों के माध्यम से एक समतापूर्ण न्यायपूर्ण समाज की स्थापना करना। उसके बाद उसके बाद वो असहमत हैं कि जो राजनीतिक परिवर्तन के लिए मार्क्सवाद सुझाता है कि हिंसा अपनाई जानी चाहिए, उसकी भी घोर आलोचना करते हैं। वो हिंसा की तो भर्त्सना ही करते हैं, राजनीतिक परिवर्तन तो उनका मानना है कि एक बहुत ही छोटा सा मोटा मुद्दा है, इसको तो कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से ही किया जाना चाहिए।
फिर वो भारतीय साम्यवादी दलों की भी आलोचना करते हैं। भारतीय साम्यवादी दलों के संदर्भ में वो बताते हैं कि इनमें जो दलित प्रतिनिधित्व तो वो नगण्य है, ये किस तरीके से समाजवाद की बात कर रहे हैं। उसके बाद बौद्ध धर्म, वो बौद्ध धर्म को मार्क्सवाद से बेहतर मानते हैं, अधिक अच्छी तरीज देते हैं। मार्क्सवाद में जैसा कि हम जानते हैं कि इंसान को केवल एक आर्थिक इकाई माना गया है, लेकिन भाई मनुष्य एक आर्थिक इकाई तो है नहीं, मनुष्य कोई साधन तो है नहीं, मनुष्य साध्य होना चाहिए। अंबेडकर जी भी यही कह रहे हैं, मनुष्य साध्य है, मनुष्य का डेवलपमेंट करना है, इंसान का डेवलपमेंट करना है। इसी के लिए वो बौद्ध धर्म को मार्क्सवाद के ऊपर तरजीह देते हैं और बताते हैं बौद्ध धर्म किस प्रकार मार्क्स मार्क्सवाद से श्रेष्ठ है, क्योंकि बौद्ध धर्म विवेक और तर्क को उचित मानता है। गौतम Buddha जी के द्वारा भी अपने जीवन काल में विवेक और तर्क की बात की गई कि आत्मदीपो भवा, अपना प्रकाश खुद बनिए। नैतिक व्यवस्था को उचित ठहराता है बौद्ध धर्म और विज्ञान सम्मत है, विज्ञान का समर्थन करता है बौद्ध धर्म। इन सभी बातों को हमने डिस्कस किया, मार्क्सवादी किस प्रकार आलोचना कर रहे हैं और बौद्ध धर्म किस प्रकार मार्क्स से श्रेष्ठ है। अब आते हैं भारत विभाजन और पाकिस्तान की समस्या, पाकिस्तान में प्रश्न। जैसा कि हम सभी जानते हैं 1940 में अंबेडकर जी के द्वारा 400 पेजों से भी ज्यादा का एक टेक्स्ट टेक्स्ट तैयार किया गया, एक स्पीच ही था, उसको फिर बाद में पाकिस्तान, उसको फिर बाद में पाकिस्तान और पार्टीशन ऑफ इंडिया इस पुस्तक के नाम से जारी किया गया। तो इसमें उन्होंने भारत के विभाजन और पाकिस्तान के प्रश्न पर काफी डिटेल में डिस्कस किया। हम पहले वीडियो में भी डिस्कस कर चुके हैं, थोड़ा सा यहाँ संक्षेप में जान लेते हैं कि उनका मानना था कि यार ये तो कैंसर जैसा पनप गया है पाकिस्तान। जिस प्रकार हम सभी जानते हैं कि अगर शरीर के किसी भाग में भले ही वो हाथ ही क्यों ना हो, अगर कैंसर हो जाए तो इस हाथ को काट देना ही ज़्यादा उचित होता है। इसी प्रकार वो अप्रत्यक्ष रूप से भी भारत विभाजन का समर्थन ही करते हैं। उनका मानना था कि वैसे तो उनके द्वारा अंतिम समय तक, अंतिम समय तक उनके द्वारा भारत विभाजन का विरोध किया गया। जिन्ना के, जिन्ना से उनके तमाम वार्तालाप हुए, उसमें वो जिन्ना को बार बार कह रहे हैं कि आप देश में ही रहिए, देश में रहकर अल्पसंख्यकों की बात करते हैं, देश हमारा बहुत बड़ा है और बहुत ताकतवर देश होगा। लेकिन जिन्ना के ऊपर क्या है कि पता नहीं क्या सनक सवार हो गई थी कि उसको पाकिस्तान बनाना ज़्यादा अच्छा लगा। खैर जिन्ना कुड़-कुड़ के मरा। जिस Chaudhary Rahmat Ali ने पाकिस्तान नाम के वायरस की पैदाइश की, पाकिस्तान नाम की उत्पत्ति की, वो तो कैम्ब्रिज की सड़कों पर ठोकरें खाते हुए मरा और जिन्ना भी ऐसी मौत मरे। और पाकिस्तान के लोग थे, चूंकि पाकिस्तान सुन्नी बाहुल्य देश था, तो जो, जो जिन्ना थे वो शिया थे। जब वो उनका मरे तो उनका शिया से रिवाज से उनका आत्म संस्कार हुआ, लेकिन सुन्नी लोग माने नहीं, उन्होंने फिर दोबारा से उनका सुन्नी तरीके से आत्म, उनका अंतिम संस्कार किया। अब आते हैं भारत विभाजन पर। तो अंबेडकर जी यही कहते हैं कि कोई धर्म के आधारित कोई देश रहेगा तो वो सक्सेसफुल नहीं हो पाएगा। वो भारत विभाजन को एक त्रासदी भी बताते हैं और एक, एक दुखद घटना भी बताते हैं कि हुआ तो अब है, लेकिन अब पाकिस्तान विभाजन हो गया तो सही भी है। सरदार पटेल के संबंध जैसे उनके भी विचार थे, जैसे सरदार पटेल जी ने कहा कि अगर भारत का विभाजन नहीं होता तो एक नहीं कई पाकिस्तान होते। ये साला पाकिस्तान हरामी पूरे देश में गंद फैला देता है। जिस प्रकार एक गंदी मछली पूरे देश में पूरे पानी को गंदा कर देती है, उसी प्रकार ये पाकिस्तान पूरे देश की एकता और अखंडता के लिए खतरा बन के उभरता। अब आते हैं अंबेडकर जी के कश्मीर समस्या, सॉरी हाँ कश्मीर के विशेष दर्जे के ऊपर, कि वो कश्मीर के विशेष दर्जे के ऊपर उनके क्या विचार हैं। तो उनका एग्जैक्ट स्टेटमेंट ही देख लेते हैं, हिंदी में नहीं देखेंगे, इंग्लिश में देखते हैं। तो अंबेडकर जी कहते हैं कि हम कश्मीर की रक्षा करें, कश्मीर के लोगों को खिलाएं। You want to India defend Kashmir, feed its people, Kashmir के लोगों को खिलाएं। Give Kashmiri equal rights all over India, Kashmir के लोगों के पूरे देश में, पूरे भारत देश में अधिकार हों, लेकिन हमारे इंडियन लोगों के अधिकार कश्मीर में ना हो, ये क्या क्या बात है? ये तो अन्याय है, ये तो गलत बात है। और इसी का विरोध करते हैं अंबेडकर जी, बहुत विरोध किया इन्होंने। और जो जिसमें ये कानून पारित किया जा रहा था विशेष जो आर्टिकल 370, उसको विरोध स्वरूप बोलो, वो उन्होंने वो सेशन अटेंड ही नहीं किया, क्योंकि अंबेडकर जी मानते थे कि इस प्रकार के विशेष दर्जे, कश्मीर को दिए जाने वाला विशेष दर्जा कश्मीर में अलगाववाद की समस्या को बढ़ाएगा, क्षेत्रवाद की समस्या को बढ़ाएगा। और हमने देखा 1980 के दशक के बाद कश्मीर में अलगाववाद की समस्या बढ़ी, क्षेत्रवाद की समस्या बढ़ी, और अंततः हमने देखा कि जो 370 था, आर्टिकल 370, उसको हटा दिया गया। अंबेडकर जी का भी ये विचार था कि इस प्रकार का किसी प्र, इस प्रकार का कोई भी विशेष प्रावधान नहीं होना चाहिए। अब ये हमने जाना कश्मीर के विशेष दर्जे पर अंबेडकर जी के विचार। अब आते हैं कि राष्ट्रवाद और राष्ट्र की रक्षा हेतु हिंसा का समर्थन, किस प्रकार वो अंतिम साधन के तौर पर उनका मानना था। उनके स्टेटमेंट को ही देख लेते हैं कि वो मानते हैं कि इतिहास में हम गुलाम हुए। क्यों गुलाम हुए? तमाम कारण रहे, सामाजिक विभाजन, सामाजिक उदासीनता। इस संबंध में अटल बिहारी वाजपेयी का भी हम भाषण यूट्यूब पे सुन सकते हैं। आपने देखा कि उसमें वो भी बताते हैं कि वर्ण व्यवस्था, जाति व्यवस्था जैसी कुरीतियों के कारण, सामाजिक गलत सामाजिक नीतियों के कारण सामाजिक विभाजन बढ़ा, समाज में उदासीनता आई, लोगों के से लड़ने के अधिकार छीन लिए गए, ज्ञान के अधिकार छीन लिए गए, जिसके कारण क्या हुआ कि कुछ लोगों ने ही देश को हरा दिया। अंग्रेजों ने कोई बड़े युद्ध थोड़े ही लड़े हमारे देश में, चाहे सत्रह सौ सत्तावन का प्लासी का युद्ध हो, चाहे बक्सर का युद्ध हो, वो तो मात्र फूट डालो राज करो की नीति के तहत काम करते थे। और अभी आप यूपीएससी का क्वेश्चन भी देखिएगा तो उसमें यही क्वेश्चन आया कि अंग्रेजी सेना में भारतीय सैनिक थे, पूरे के पूरे ज्यादातर भारतीय सैनिक थे, फिर भी वो भारत पर शासन करते रहे। ये यूपीएससी का क्वेश्चन पूछा गया। तो चलिए अंबेडकर जी पर आते हैं। तो अंबेडकर जी राष्ट्रवाद, राष्ट्रवाद के संबंध में उनका स्टेटमेंट ही देख लेते हैं। तो वो कहते हैं कि बड़ी मुश्किल से हमने आज़ादी प्राप्त की है, देश के तमाम लोगों ने कुर्बानियां दी, अपनी जान की कुर्बानियां दी, और इस कुर्बानी को, इस देश की आज़ादी को रक्षा करना है तो हमको अपनी आखिरी बूंद, खून की लास्ट ड्रॉप ऑफ ब्लड, अपने खून की आखिरी बूंद भी कुर्बान करनी पड़े तो इस देश की आज़ादी, इस देश की स्वतंत्रता, इस देश के संविधान की रक्षा करनी चाहिए। अब आज़ादी, देश की स्वतंत्रता खतरे में कब पड़ेगी, क्यों पड़ेगी, इस संबंध में भी अंबेडकर जी द्वारा कहा गया कि उनको चिंता है। अंबेडकर जी कहते हैं कि मुझको बहुत बड़ी चिंता है कि ऐसा ना हो कि देश की जो आज़ादी हमको बड़ी कठिनाई से मिली है वो खतरे में पड़ जाए। और खतरे में कब पड़ेगी? जब लोग, जब लोग देश को, देश को अपनी जाति, अपनी क्रीड, अपने वंश, अपने धर्म से देश को नीचे समझने लगेंगे। मतलब लोग अपने धर्म को ज़्यादा तरजीह देने लगे, अपने जाति को ज़्यादा तरजीह देने लगे और देश को छोटा समझने लगे, तो समझ लीजिए देश की आज़ादी खतरे में है। अंबेडकर जी कहते हैं कि देश को आज़ादी सुनिश्चित रखने के लिए, देश के एक मजबूत देश के निर्माण के लिए हमको केवल इंडियननेस, एक भारतीय होना चाहिए, बाकी सभी चीज़ें बाद में हैं। इसी संबंध में उनके द्वारा कहा भी गया, I am firstly and lastly Indian, मतलब मैं सबसे पहले भारतीय हूँ, सबसे आखिरी में भी भारतीय हूँ, उस दौरान बीच में मैं इंसान, अंबेडकर या फिर और कुछ हूँ। मतलब सबसे पहले भारतीय है, उसके बाद भारतीय, बीच में और कुछ। अपनी सभी चीजें त्याग दो, तभी एक राष्ट्र के लिए राष्ट्रवादी उन्होंने विचार प्रस्तुत किए और एक राष्ट्रवादी नेता के तौर पर अपने आप को स्थापित किया। अब आते हैं विदेश नीति के संबंध में। विदेश नीति के संबंध में अंबेडकर जी के क्या विचार रहे? जैसे कि हम सभी जानते हैं, अठारह सौ इक्यानवे में अंबेडकर जी का जन्म हुआ और उन्नीस सौ छप्पन में मृत्यु हो गई। ये दो तीन वीडियो मैंने हमारे YouTube channel Kuldeep classes YouTube channel पे हैं पहले से ही। दुनिया का सबसे बड़ा हत्यारा माओ जेडोंग और भारत चीन भारत का युद्ध, ताइवान की रणनीति और ताइवान चीन विवाद। इन तीनों वीडियो को मैं आशा करता हूँ आप देख लें, ताकि आज की क्लास ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आएगी। खासकर ये वाला वीडियो, दुनिया का सबसे बड़ा हत्यारा माओ जेडोंग और भारत चीन युद्ध, आप देखिए। मैं आशा करता हूं आपने वीडियो देखे होंगे, नहीं देखे तो आप बाद में देख लीजिएगा। अब आते हैं विदेश नीति। विदेश नीति के संबंध में अंबेडकर जी के विचार। हमने देखा अठारह सौ इक्यानवे में उनका जन्म हुआ, उन्नीस सौ छप्पन में उनकी मृत्यु हुई। और हम देखते हैं कि उन्नीस सौ इक्यावन में, नाइनटीन फिफ्टी वन में चीन द्वारा ताइवान पर कब्जा कर लिया गया। चीन द्वारा, चीन द्वारा यहाँ पे ताइवान है, यहाँ पर कब्जा कर लिया गया। अब जो उस समय जो भारत के प्रधानमंत्री, उनके पास विदेशी, विदेश मंत्री का भी पोर्टफोलियो था, तो जो नेहरू हैं उनकी वो मूलतः तीन मुद्दों पर आलोचना करते हैं। जब नेहरू, नेहरू जी और अंबेडकर जी को डिस्कस करते हैं तो अंबेडकर जी और नेहरू जी के बीच मतभेद हैं, और मतभेद होना भी चाहिए। कुछ लोग मानते हैं कि यार नहीं, अंबेडकर जी नेहरू जी के बीच में मतभेद थे, अंबेडकर जी की बात मान लेना चाहिए थी, या नेहरू जी गलत थे, या नेहरू जी सही थे। ये सब व्यर्थ बातें हैं। वैचारिक मतभेद होना देश के लिए बहुत जरूरी है और देश के लिए अच्छा है। आप मेरा ये वीडियो देखेंगे, दुनिया का सबसे बड़ा हत्यारा माओ जेडोंग, तो आप पाएंगे कि एक विचारधारा, एक उदासीन विचारधारा किस प्रकार उसी देश के चीनी पांच, पांच करोड़ से ज्यादा चीनी मारे गए और किस प्रकार दूसरे देश के लिए खतरनाक है। तो वैचारिक मतभेद होना जरूरी है। इन वैचारिक मतभेदों को डिस्कस कर ले तो अंबेडकर जी का मानना था कि चूंकि अंबेडकर जी ने देखा उन्नीस सौ इक्यावन में, नाइनटीन फिफ्टी वन में चीन द्वारा तिब्बत पर कब्जा कर लिया गया। चीन की एग्रेसिव नीति, जो चीन की आक्रमणकारी, आक्रमणकारी जो चीन का रवैया था, अंबेडकर जी कहते हैं कि इस पर ध्यान दीजिए, चीन का रवैया आक्रमणकारी है, वो आज तिब्बत पर कब्जा किया है, कल को हमसे भी उलझेगा। इस संबंध में उनके द्वारा नेहरू जी की आलोचना की गई। नेहरू जी उस समय एक, आ, चीन के प्रति फ्रेंडली अप्रोच अपना रहे थे। उस अप्रोच के भी कई अलग कारण हैं, वो हम किसी अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे। हर चीज़ अपने आप में सही होती है और हर चीज़ अपने आप में थोड़ी बहुत गलत होती है। कोई भी निर्णय सौ परसेंट सही नहीं होता, हमको केवल अधिकतम सही निर्णय देखना पड़ता है। जो नेहरू जी की नॉन अलाइन की नीति रही, उसके कारण हम जानते हैं कि रूस से भी हमारे अच्छे संबंध रहे और अमेरिका से भी अच्छे संबंध रहे। खैर बहरहाल अंबेडकर जी पर आते हैं तो अंबेडकर जी जो चीन का आक्रमण, आक्रमणकारी रवैया था उसको थोड़ा सा हाईलाइट करने की बात कर रहे थे, और जो आक्रमणकारी रवैया था उसको दूर करने के लिए अंबेडकर जी क्या कहते हैं कि एक हमको league of democracies, league of democracies इस टाइप से हमको एक सामाजिक संगठन बनाना चाहिए, लीग सॉरी सामाजिक एक इंटरनेशनल अलायंस बनाना चाहिए ताकि चीन के आक्रमणकारी रवैये को कंट्रोल किया जा सके। और हम देखते भी हैं कि बाद में आ, ये क्वाड, क्वाड की स्थापना की गई, जो कि काफ़ी हद तक सत्तर साल पहले अंबेडकर जी के द्वारा विचार प्रस्तुत किए गए कि ऐसा एक अलायंस बनाना चाहिए ताकि चीन के आक्रामक रवैये को कंट्रोल किया जा सके, एक डेमोक्रेसीज का, लाइक माइंडेड डेमोक्रेसीज का एक संगठन बनाना चाहिए। और दूसरा उनका विचार था नेहरू जी के से थोड़ा आलोचना के मतभेद के संदर्भ में, उनका मानना था कि थोड़ा सा भारत को अमेरिका के प्रति थोड़ा सा झुकाव रखना चाहिए ताकि आर्थिक विकास में थोड़ी सी प्रोग्रेस ज़्यादा गति प्रदान प्राप्त की जा सके, उदारीकरण के थोड़ा सा वो जल्दी करने के संदर्भ में उनका विचार था। ये सभी हमने उनके विदेश नीति संबंधी विचारों को जाना। अंबेडकर जी के हमने धार्मिक और राजनीतिक विचार दोनों विचारों को काफ़ी डिटेल से डिस्कस किया कि किस प्रकार धर्म के संदर्भ में धार्मिक परंपरा के संदर्भ में, एक देश के लिए धार्मिक किस प्रकार का धर्म होना चाहिए उस संबंध में उन्होंने क्या क्या विचार दिए। उसके बाद हमने राजनीतिक विचारों को जाना और राजनीतिक विचारों के क्रम में हमने उनके सभी टाइप के विचारों को जाना कि किस प्रकार वो एक आधुनिक राष्ट्र की स्थापना की बात कर रहे हैं और एक आधुनिक राष्ट्र नहीं, एक मजबूत राष्ट्र, चीन का भी विरोध कर रहे हैं, अमेरिका से निकटता की बात कर रहे हैं और तमाम विचार प्रस्तुत किए। चूंकि उनकी मृत्यु जल्दी हो गई उन्नीस सौ छप्पन में ही, इसके कारण वो ज़्यादा अपना योगदान दे नहीं सके। वो उनके द्वारा जो योगदान दिया गया उसको हम सामाजिक क्षेत्र में काफ़ी डिटेल से डिस्कस करेंगे कि किस प्रकार उन्होंने समाज, समाज के क्षेत्र में सामाजिक कल्याण के लिए कार्य किए। सामाजिक, सामाजिक और आर्थिक, इन दोनों विचारों को हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे पार्ट थ्री में। आज की क्लास में इतना ही। अगर आपको हमारी क्लास अच्छी लगी है तो हमारे क्लास को लाइक करें, हमारे यूट्यूब चैनल kuldeep classes को सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।